दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक हिमांशु और आप देख रहे हैं Teaching Wallah। CTET 21 जनवरी 2024 के लिए यहां पर प्री एडमिट कार्ड यानी कि डेट और सिटी की घोषणा हो गई है और भी काफी इंफॉर्मेशन आई है। क्विकली मैं आपको बताता हूं। ये मैंने क्विकली एक डाउनलोड भी किया है कैंडिडेट का और कुछ इंस्ट्रक्शन भी है जो आपको ध्यान रखने हैं, वो सारी बात मैं आपको बताऊंगा। आप डायरेक्ट जो है जा सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर ctet.nic.in पर और यहां पर आप देख सकते हैं दो नया सेक्शन ऐड हुआ है। एक तो आपका आ गया है कि view centre city for CTET January 2024। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस प्रकार से खुलेगा और यहां पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको अपना application number, date of birth और सिक्योरिटी पिन, सिक्योरिटी पिन ये नीचे में है, इसको डाल के आप सबमिट करेंगे तो आप अपना जो है प्री एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। और उसमें क्या चीज है और क्या ध्यान रखना है वो भी मैं बता दूंगा। साथ ही एक और अपडेट इस पे ये है कि अगर इमेज डिस्क्रिपेंसी है तो आप उसे भी आप हटा सकते हैं। तो आप अपना, अगर आपके इमेज में कोई डिस्क्रिपेंसी है तो उसको आप हटा सकते हैं लॉगिन करके, ठीक है। आप अपना लॉगिन कर लेंगे और अगर कुछ इमेज डिस्क्रिपेंसी हो गया होगा तो वहां पर आप चेक कर सकते हैं और उसको डिस्क्रिपेंसी को हटा सकते हैं। फिलहाल हम चलते हैं एडमिट कार्ड पर। जब आप एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे तो यहां पर आपको कुछ इस प्रकार से होगा। ध्यान रखिएगा ये प्री एडमिट कार्ड है और ये आपको वो एडमिट कार्ड नहीं है जो सेंटर पर लेकर जाना है। यहां पर क्लियरली लिखा है कि this is not the admit card. यहां पर आपको अलॉटमेंट ऑफ सिटी और डेट आपको दिया गया, तो डेट तो आपको 21 जनवरी को ही है, उसमें कोई बदलाव नहीं हुआ है। और यहां पर आपका जो है सिटी और, अ, जो है स्टेट वो देख, दे दिया गया है। उसके बाद अगर आप नीचे में देखेंगे यहां पर this is not the admit card for CTET January 2024, this is advance information for the allotment of centre city to facilitate the candidate. The admit card shall be issued 2 days before the examination date. तो अब आपको आपका जो सिटी है वो मिल गया है और आपका डेट भी मिल गया है, तो डेट तो सबका वही है। सिटी भी जो आपका फर्स्ट चॉइस है मोस्टली सबको वही दिया गया है, उसमें कोई बदलाव नहीं हुआ है। और एडमिट कार्ड जो है आपको 2 दिन पहले इशू किया जाएगा। ध्यान रखिएगा इसको प्रिंट नहीं करना है, जो 2 दिन पहले आएगा उसको प्रिंट करना है। उसके बाद यहां पर आप देख लीजिए वो एडमिट कार्ड आप डाउनलोड करिएगा। No candidate would be allowed to the enter, to enter the examination centre without admit card, valid ID proof and proper frisking. तो आप प्रॉपर तरीके से आपको जाना है और यहां पर जो है आपको एडमिट कार्ड और आईडी प्रूफ ये बस आपको साथ में ले जाना है। बाकी आपको पेन, जिस पेन से आप लिखोगे। Candidate are advise to be in touch with the CTET website for the latest update. आप जो है CTET के वेबसाइट से टच में रहिए। Your response may be analyzed with the other candidate to detect pattern of similarity of right and wrong answer. If in the analytical procedure adopt in this regard, it is inferred या concluded that the response have been shared and score obtained are not genuine or valid, your candidature may be cancelled or the result withheld. तो अगर आप ये पता चलता है, मतलब आपका जो आंसर सीट होगा, ओएमआर सीट होगा, उसको दूसरे से मिलान किया जाएगा। अगर वो पैटर्न सेम मिलता है और ऐसा महसूस होता है कि ये आपने शेयर किया है किसी दूसरे के साथ अपना आंसर वहां पर, तो आपका जो है कैंडिडेचर वो कैंसिल हो जाएगा या रिजल्ट जो है विद हेल्ड हो जाएगा, रुक जाएगा। तो आप कभी भी ऐसी गलती मत करिएगा। The biometric attendance is mandatory for each candidate before entering to the examination. Biometric आपका अटेंडेंस यहां पर होगा, है ना। In case any candidate enter the examination hall without marking biometric attendance, result में कैंसिल। तो बायोमेट्रिक अटेंडेंस में अगर आप शामिल नहीं होते हैं तो आपका रिजल्ट कैंसिल हो जाएगा। तो ये सब चीज आपको जो है ध्यान रखना है और आप सभी लोग अपना डाउनलोड कर लीजिए। जरूर बताइए आपका सिटी कहाँ है। और दोस्तों एग्जाम काफी कम समय बचा है और ध्यान रखिएगा दो दिन पहले एडमिट कार्ड आएगा, उसको डाउनलोड कर लीजिएगा। पढ़ाई बिल्कुल नहीं रुकनी चाहिए, इसलिए कल से ही यानी कि 13 जनवरी 12 बजे से आप लोगों के लिए जो है CTET 21 जनवरी 2024 के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए पेपर वन और पेपर टू के लिए पेपर से पहले पेपर का महामैराथन Teaching Wallah पर स्टार्ट हो रहा है। दिन के 12 बजे से पूरा लगातार चलते रहेगा और ये शुरुआत हो रही है आपको 13 जनवरी सैटरडे को, ठीक है। तो आप लोग जरूर इसको ज्वाइन करिए और ऑल द बेस्ट आप सभी लोगों को। फटाफट सब लोग अपना जो है सीटी वगैरह सब देख लीजिए और कमेंट में जरूर बताइएगा कि आपको फर्स्ट चॉइस मिला है कि सेकंड की थर्ड चॉइस, और आपका जो फीडबैक होगा वो भी बताइए। Thank you very much, bye bye, जय हिंद।